इसे सिंपली इस तरह से कनेक्ट कर दो। कोई मुश्किल काम मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ईजी है। अब फ्रेंड्स पहले आप यहाँ पे देखो कि जो bike है वो न्यूट्रल में है। देखो न्यूट्रल में तो स्टार्ट करने में प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, इंजन न्यूट्रल में स्टार्ट हो गया, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। अब मैं क्या करता हूँ कि bike को क्या करता हूँ, गियर में डाल देता हूँ, ठीक है। bike गियर में है, आप यहाँ पर नज़दीक से दिखा दो एक बार, न्यूट्रल यहाँ पे हट चुका है। अब मैं सेल्फ स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे मैं क्लच को दबा लेता हूँ एक बार, ठीक है, क्लच मैंने दबा दिया है। अब मैं स्टार्ट करता हूँ, देखो ये हो नहीं रहा। फिर से मैं अगर इसे न्यूट्रल में करूँगा तो ये स्टार्ट हो जा रहा है। फ्रेंड्स कई बार ऐसा होता है कि जो हमारी bike है वो न्यूट्रल में तो बहुत आराम से स्टार्ट हो जाती है, लेकिन जब bike गियर में होती है तो हम चाहे clutch lever को दबा दें उसके बाद भी सेल्फ से bike गियर में स्टार्ट नहीं होती है। और ख़ास करके जब हम राइडिंग कर रहे हो उस टाइम पे अगर bike गियर में बंद हो जाती है तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है कि bike न्यूट्रल में तो स्टार्ट हो रही लेकिन गियर में स्टार्ट नहीं हो रही? इसी चीज़ को मैं आपको आगे इस वीडियो में बिल्कुल प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ। आप खुद से भी अपने bike का चेक कर सकते हो, बहुत ईजी है। प्रॉब्लम कहाँ ये आप बहुत आसानी से पता भी कर पाओगे। तो वीडियो को आगे पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे।
फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश होने की वजह से जो आउटडोर शूट है उसे कैंसिल करना पड़ गया। तो आगे के वीडियो के लिए चलिए हम लोग स्टूडियो चलते हैं।
आप फ्रेंड्स आप ध्यान दो, सब कुछ यहीं पे जुड़ा हुआ। देखो इस केबल से तो आप वाकिफ़ होंगे, इस वाले क्लच केबल से, क्योंकि जब हम लोग क्लच को दबाते हैं तो क्लच इंगेज डिसएंगेज होता है। लेकिन जस्ट ये जो clutch lever आप देख रहे हो यहीं पे आपको दिखाई देगा कि इस clutch lever से अटैच आपको ये जो दो वायर्स है वो दिखाई दे रहे हैं। सारा खेल इन दो वायर्स का ही है। आपके पास किसी भी कंपनी की bike वगैरह हो, आप गौर करना कि आपका भी जो क्लच केबल है उसके बगल में आपको इस तरह का वायर दिखाई देगा। हो सकता है कि ओरिएंटेशन अलग हो, आगे हो, पीछे हो, ऊपर हो, नीचे हो, लेकिन ये जो लीवर है इससे जो हमारा वायर है ये कनेक्टेड रहता है। अब मैं क्या करता हूं, पहले इसे बाहर निकालता हूं, ठीक है, इसे बाहर निकाल लेता हूं। बहुत इजी है, देखो आप घर में खुद से भी चेक कर सकते हो और उसके बाद घर में उसे कुछ ठीक भी कर सकते हो। कैसे कैसे और क्या क्या चेक करना है ये मैं आपको वो बताता हूँ। तो देखो ये दो वायर मैंने यहाँ पे बाहर निकाल दिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो इसे कई बार क्लच शू स्विच कहा जाता है, क्लच स्विच कहा जाता है, या फिर गियर स्विच, न्यूट्रल स्विच, कुछ भी नाम से दिया जाता है। तो ये जो स्विच है ये इसके अंदर में प्रेजेंट होता है। ये जो वायर आप देख रहे हो, ये वायर देख लो, यहाँ से होते हुए यहाँ पे होते हुए देखो इसके अंदर होते हुए जो हमारा वाइजर है, वाइजर के अंदर जो हेडलाइट है, इस हेडलाइट के अंदर में जो कपलर है उससे ही ये जो हमारा वायर है वो कनेक्टेड होता है। सिंपल सी बात ये कि आपको जस्ट ये पता करना है कि भाई जो गियर में आपकी bike स्टार्ट नहीं हो रही है तो किस वजह से नहीं हो रही, इस वायर में प्रॉब्लम है या फिर ये जो आप स्विच देख रहे हो इसमें प्रॉब्लम है। बहुत आसानी से चेक करना। आई मैं आपको वो चेक करके बताता हूँ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे। सिंपली इस तरह का कोई भी वायर आपको ले लेना है। इस वायर से आपको क्या करना मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको शो करना चाहूँगा कि देखो अभी मैंने वायर निकाल के रखा हुआ है, bike न्यूट्रल में है, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है। एक बार न्यूट्रल में मैं स्टार्ट करता हूँ, जब ये निकला हुआ होगा तो देखो क्या होता है।
आपने देखा कि न्यूट्रल में जब ये निकला हुआ तब भी इंजन स्टार्ट हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन वहाँ पे अभी मैं चेक करने वाला हूँ कि अभी देख न्यूट्रल में है, मैं bike को चलो मैंने एक गियर में डाल दिया, ठीक है, आप दिख गया, बंद हो गया। अब मैं स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, कल की बार मैंने दबा दिया, अब मैं आपको शो करता हूँ। देखो ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, जबकि न्यूट्रल में ये स्टार्ट हो जा रहा है, ठीक है। तो समझ गए इसका रोल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सिंपली आपको चेक करने के लिए क्या करना है कि यहाँ पे जस्ट आप इसे ले लो, ये जो हमारा वायर इसे ले लो और दोनों जो हमारा वायर है इसमें इसे सिंपली इस तरह से कनेक्ट कर दो। कोई मुश्किल काम मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ईजी है, ये आप खुद से घर में कर सकते हो, ठीक है। डरने वाली ऐसे कोई बात नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। सिंपली ऐसे कनेक्ट कर देना है। मैंने यहाँ पे क्या किया, इस वायर से कनेक्ट करके वही काम किया जो यहाँ पे स्विच दिया है, ये भी यही काम करता है कि इन दोनों का जो सीरीज है वो बना देता है, जिसके बाद इंजन गियर में स्टार्ट हो जाता है सेल्फ से, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, न्यूट्रल में तो स्टार्ट हो ही रहा तो न्यूट्रल को मैं चेक नहीं करने वाला हूँ, मैं bike को अभी डालता हूँ गियर में। अच्छा, यहाँ पे ध्यान देना आप कि अगर स्टार्ट हो जाएगा तो प्रॉब्लम इसमें है या इसमें है, वो मैं आपको भी आगे बताने वाला हूँ। फिलहाल मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है, आप देख रहे हो। अब मैं यहाँ पे फिर से मैंने गियर में डाल दिया है और इसे स्टार्ट करता हूँ। आप देखो कि इंजन जो है वो स्टार्ट हो गया है। जब मैंने इसका सीरीज कनेक्ट कर दिया तो इंजन गियर में क्लच दबाने के बाद स्टार्ट हो जा रहा है। तो जब आप चेक करो और आपके bike में ये प्रॉब्लम बार बार आ रहा है कि भाई bike गियर में स्टार्ट नहीं हो रहा, न्यूट्रल में स्टार्ट हो रहा है, और इस तरह से चेक करने में जो रिजल्ट मेरे साथ आया वो आपके साथ भी आता है, तो इसका मतलब ये हो गया कि भाई ये जो वायर है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये वायर आगे जाकर जो कपलर से कनेक्टेड है, कपलर का कनेक्शन जो आगे है उस वायरिंग हार्नेस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। गियर में bike इसलिए नहीं स्टार्ट हो रही है, वजह क्या मैं आपको बताता हूं। वजह दो तीन हो सकता है। एक तो सिंपल सी बात यह है कि कई बार यहाँ पे कार्बन वगैरह जमा हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो ये अगर कनेक्ट भी हो तो सही से कनेक्टेड नहीं होता है, जिसके वजह से क्या होता है कि गियर में bike स्टार्ट नहीं होती है। एक और बार क्या होता है कि कई बार एक जो वायर है ये निकल जाता है गलती से या किसी और वजह से भी ये निकल जाता है, तो उससे भी ये प्रॉब्लम बार बार देखने को मिलता है, ठीक है। हो सकता है कि ये थोड़ा ढीला हो, लेकिन मोस्टली चांसेस यही होता है कि गियर में bike स्टार्ट नहीं हो रही है, ये लगा हुआ भी है, तो हो सकता है कि ये जो स्विच देख रहे हो आप यहाँ पे, ये वाला, इससे आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर आप चेंज कर दोगे बहुत आसानी है, बहुत महंगा भी नहीं है, आप खुद से भी चेंज कर सकते हो ये खोल के, ऐसा कोई बात नहीं, बहुत मुश्किल काम नहीं है, ये निकल जाता है, नया लगा दो, कनेक्ट कर दो, काम हो जाएगा। लेकिन हो सकता है कि ये खराब है, उसके वजह से ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। लेकिन कभी अगर ऐसा हो जाए कि आपने वायर से तो चेक किया, यहाँ पे वायर दोनों लगा दिया, ठीक है, लगाने के बाद आप गियर में स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो और गियर में स्टार्ट नहीं हो रहा है इसे लगाने के बाद, सिंपल सी बात यह है कि अगर ऐसा हो रहा है मतलब समझ जाओ कि भाई ये जो वायरिंग आगे गया हुआ है इसमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। हो सकता है कि कपलर का जो कनेक्शन आगे में है वो छूट गया है, ये भी हो सकता है, यानी इस वायर वाले ही सिस्टम में प्रॉब्लम है। अगर इसे कनेक्ट करने के बाद, सीरीज में करने के बाद भी जो इंजन है वो स्टार्ट नहीं हो रहा है, स्टार्ट हो जा रहा है, तो जैसा मैंने आपको बताया कि भाई प्रॉब्लम यहाँ पे है।
फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.